Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों आजकल किचन गार्डनिंग का चलन है, मतलब शौक़ रखते हैं लोग। हम पौधे अक्सर या तो नर्सरी से ख़रीद कर लगाते हैं या फिर बीज बोकर, जबकि कई पौधे बिना बीज से भी उगाए जा सकते हैं। आज मैं इनमें से ही कुछ प्लांट्स के बारे में इस वीडियो में बात करने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा देखें, स्किप बिल्कुल भी ना करें दोस्तों। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, चलो ही। तो सबसे पहले मैं मनी प्लांट के बारे में बात करूंगी। मनी प्लांट एक ऐसा पौधा है जो आसानी से घर के में ग्रो हो जाता है और मनी प्लांट जो वास्तु के अनुसार अगर घर में हरा भरा मनी प्लांट लगा हो तो धन की कभी भी कमी नहीं आती। वैसे तो अब लोग मनी प्लांट को वास्तु की बजाय अपने घर को खूबसूरत बनाने के लिए लगाते हैं। आप एक स्वस्थ और उसकी एक बढ़ती हुई पत्ती ले ले लीजिए और उसको आप लगा सकते हैं और इसलिए वो ग्रो हो जाती है। मैंने अपने घर के अंदर बहुत सारे मनी प्लांट लगा रखे हैं जो पानी में ग्रो कर रखे हैं और मैंने हर एक कोने में इनको रखा हुआ है और बड़े ही खूबसूरत ये लगते हैं। एक पॉजिटिव एनर्जी मुझे हर टाइम मिलती रहती है, एक ग्रीनरी मुझे घर के अंदर हर टाइम फील होती रहती है, मिलती रहती है। मेरी आंखों को हमेशा हरियाली काफ़ी पसंद है और घर के बाहर तो मैंने बहुत ज़्यादा पौधे लगा ही रखे हैं, लेकिन घर के अंदर भी मैंने हर एक कोने में मनी प्लांट को ग्रो कर रखा है और पानी से ग्रो कर रखा है। काफ़ी ज़्यादा ये हेल्दी है, काफ़ी अच्छी इसकी इनकी ग्रोथ हो रही है और काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो दोस्तों मैं मेरे कहने का मतलब ये है कि आप भी आसानी से इसकी कटिंग है वो पानी में ग्रो कर सकते हैं, मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं, किसी भी चीज़ में आप ग्रो कर सकते हैं। अगर गमले में लगा रहे हैं मिट्टी में तो भी वो आसानी से ग्रो हो जाएगी। और आपको घर के अंदर पानी में अगर उसको ग्रो करना है तो उसकी जड़ें काफ़ी ज़्यादा फैल जाती है पानी के अंदर भी और काफ़ी अच्छी वो चलते हैं। तो आप कहीं भी इस प्लांट को ग्रो कर सकते हैं और बड़ा ही खूबसूरत ये प्लांट है, हवा को शुद्ध करता है, एक पॉजिटिव एनर्जी हमारे घर को मिलती रहती है। दोस्तों दूसरा जो पौधा है वो एलोवेरा का पौधा है। एलोवेरा एक औषधीय पौधा है, इसे हर कोई घर के अंदर लगाना पसंद करता है। अगर आप भी एलोवेरा को लगाना लगाना पसंद कर रहे हैं तो आपको बीज से लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप उसकी कटिंग लीजिए और ये कटिंग आप गमले में काट कर इसको दबा दीजिए मिट्टी में और कुछ टाइम में धीरे धीरे करके इसकी जो जड़ें हैं वो अपना काम करना शुरू कर देती है और मतलब कुछ टाइम में, कुछ हफ्तों में ये इसकी नई पत्तियां निकलनी शुरू हो जाती है और ये इतना घना फैल जाता है, मतलब एक एलोवेरा से कई एलोवेरा के प्लांट बन जाते हैं, जैसे कि मैंने बना रखे हैं। और तीसरा आता है दोस्तों जेड प्लांट। जेड प्लांट भी एक सर्कुलेट किस्म का पौधा है, ये पत्तियों से आसानी से ग्रो हो जाता है। ये एक सजावटी पौधा है, आप देख सकते हैं जो ये प्लांट है ये भी मैंने कटिंग से ग्रो कर रखा है और ये कटिंग जो है ना वो बीस से पच्चीस दिन पहले, पच्चीस दिन पहले की कटिंग है और आप देख सकते हैं कितनी छोटी सी कटिंग मैंने लगाई थी और कितनी जल्दी ये ग्रो कर गई, कितनी ज़्यादा ये फैल गई और ये बहुत ही जल्दी फैलती है। बहुत ही खूबसूरत ये पौधा है, इसकी जो पत्तियाँ हैं वो इतनी ग्रीन है, काफ़ी खूबसूरत लगती हैं। नेक्स्ट जो प्लांट आता है दोस्तों वो सिंगोनियम का प्लांट है। सिंगोनियम एक इंडोर प्लांट है और काफ़ी खूबसूरत ये पौधा है। ये भी हमारी जो हवा को शुद्ध रखता है, हमें पोल्यूशन से बचाता है। और हमारे घर घर के अंदर बड़ा ही सुंदर पौधा ये लगता है। एक सजावटी के तौर पर ये प्लांट है। इसकी पत्ती आप देख सकते हैं कितनी ही खूबसूरत है, कितनी ये अलग अलग डिफरेंट मतलब शेड में आता है और बड़ी ही खूबसूरत इसकी पत्तियाँ लगती है और एक बड़ा ही खूबसूरत पौधा है, तो इसको भी आसानी से आप ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है दोस्तों कि ये स्नेक प्लांट है। स्नेक प्लांट जो है वो भी हवा को शुद्ध रखता है और ये आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है। इसको आप पानी में भी ग्रो कर सकते हैं दोस्तों। और ये जो है, ये जो ऐसा पौधा है, ये चौबीसों घंटे ऑक्सीजन देता रहता है। आप ये हमारे घर की हवा को इतना शुद्ध रखता है, हमें पोल्यूशन फ्री रखता है और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी अच्छा ये पौधा है, हमारे स्वास्थ्य को हमेशा ठीक रखता है। तो आप स्नेक प्लांट को अपने घर घर के अंदर आप आसानी से इसको ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों कोलियस का प्लांट। कोलियस जब कोलियस का जो प्लांट है वो बहुरंगी का पौधा है जो पत्तों के रूप में जाना जाता है। इसके पत्ते इतनी ज़्यादा कलर में आते हैं, इतनी सुंदर ही इसकी पत्तियाँ होती है और ये आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है। ये बहुत सारे प्लांट, एक प्लांट से बहुत सारे प्लांट हो जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर में आता है। इसमें फूल नहीं खिलते, फिर भी इसके पत्ते का जो कलर है वो अलग अलग शेड में आता है। इतना खूबसूरत लगता है, बहुत ही खूबसूरत। मैंने अपने घर के अंदर बहुत सारे कोलियस के प्लांट लगा रखे हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर के पत्तों का मैंने लगा रखा है और काफ़ी अच्छी ये लगता है। उसके बाद गुलाब का प्लांट आता है दोस्तों। गुलाब का जो प्लांट है वो भी कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। मैंने एक गुलाब के प्लांट से कई सारे गुलाब के प्लांट कर लिए अपने घर के अंदर। हर मानसून में मैं इसकी तीन से चार कटिंग लगा लेती हूँ और हर एक कटिंग ग्रो हो जाती है। और ये देसी गुलाब है और काफ़ी ज़्यादा इसके प्लांट मैंने बना लिए हैं। मैं इनको गिफ्ट भी कर देती हूँ दोस्तों, बहुत सारे अपने नेबर्स को, अपने रिश्तेदारों को काफ़ी गिफ्ट करती रहती हूँ और काफ़ी अच्छे ये चल रहे हैं। ये नेक्स्ट जो मानसून थी उसकी मैं कटिंग दिखा रही हूँ, काफ़ी अच्छी ये ग्रो हो रही है। कितनी जल्दी इसकी ग्रोथ हो गई कटिंग से। और अब मई के महीने में मैंने इसकी कटिंग, तीन कटिंग मैंने लगाई है और अब देखते हैं वो अभी मैंने अब भी लगाई है रिसेंटली, मतलब इतने दिन नहीं हुए हैं, उसकी पत्तियाँ जैसे ही निकलनी शुरू होगी मैं अब उसका वीडियो आपसे शेयर करूँगी दोस्तों। और ये गुड़हल का प्लांट है, ये भी आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है। इसको भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। काफ़ी मेरे जो गार्डन में है वो उसकी, इसकी दो वैरायटी है, एक हाइब्रिड है और एक देसी गुड़हल है। और काफ़ी खूबसूरत ये पौधा है और इसके जो वो फूल है वो भी काफ़ी खूबसूरत लगते हैं और ये आप आसानी से इसको ग्रो कर सकते हैं कटिंग से। और दोस्तों वैसे तो ऐसे बहुत सारे प्लांट है जो जिसको कटिंग की भी ज़रूरत नहीं होती, जैसे ये सदाबहार के प्लांट है, ये इतने सारे हो रहे हैं मेरे घर के अंदर। पर्सलिन के प्लांट है, सदाबहार के प्लांट है और एक अपराजिता की बेल है जो ऐसे ही बीज उनके गिर जाते हैं और वो अपने आप ग्रो हो जाते हैं। ना उनकी कटिंग से ज़रूरत है, ना उनको बीजों की ज़रूरत है, अपने आप कटिंग अपने आप ही ग्रो होते रहते हैं। पर्सलिन के प्लांट कहीं कहीं ऐसे ही बीज गिर गए और अपने आप ही हो रहे हैं, टाइलों के अंदर से निकल रही हैं और मुझे इसके लगाने की ज़रूरत नहीं है। मैं इनको कम से कम पता नहीं कितने बीस से पच्चीस प्लांट मैं रोज़ इसको उखाड़ के फेंक देती हूँ या किसी को गिफ्ट कर देती हूँ, दे देती हूँ, नेबर्स को इतना देती हूँ मैं। इतने सारे प्लांट है टाइलों के अंदर से निकलने शुरू हो जाते हैं, घर के भी मतलब कहाँ कहाँ से आ जाते, मतलब निकलना इतने हो गए हैं मेरे घर के अंदर ये सदाबहार के प्लांट बहुत सारे हो गए हैं और मैं इनको रोज़ फाड़, उखाड़ के फेंक भी देती हूँ क्योंकि इतनी ज़्यादा कहाँ कहाँ मैं इतना पानी और इतनी इतनी केयर की ज़रूरत होती भी नहीं है दोस्तों। अपने आप ही ग्रो हो जाते हैं और फूल आते रहते हैं, इतने खूबसूरत इसके फूल हैं, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और मेरे जो ये सूरजमुखी के फूल है, ये भी काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ हो रही है, काफ़ी अच्छे ये खिल रही हैं। तो ऐसे बहुत सारे प्लांट है जो कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाते हैं तो आप भी अपने घर के अंदर इनको लगा सकते हैं दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।